हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरी इस आज की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक बहुत ही यूज़फुल वीडियो शेयर करने वाली हूँ। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Steel की जो बर्तन रखने वाली Rack होती है उसे आप कैसे बहुत ही कम मेहनत में एकदम नया जैसे चमका सकते हैं। आप ये Steel के बर्तन की Rack देख सकते हैं कितनी गंदी है, काफ़ी काली सी दिखाई दे रही है। तो वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने एक कांच का बाउल लिया है, इसमें लगभग फोर टेबल स्पून हमने विनेगर डाला है। एक डेढ़ बड़े चम्मच के जितना हम इसमें विम जेल डालेंगे। आप कोई भी डिटर्जेंट इसमें डाल सकते हैं। साथ ही साथ मैं इसमें एक बड़ा चम्मच बेकिंग सोडा का डाल रही हूँ और आधा चम्मच हमने नमक डाला है। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए इस तरह से आप देखेंगे कि इसमें एकदम झाग जैसा आएगा। तो थोड़ा सा बड़ा बर्तन लीजिएगा और ध्यान रखिएगा कि या तो आप प्लास्टिक के बाउल में बनाएं या फिर आप कांच के बाउल में बनाएं। अब मैं इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डाल रही हूँ, एकदम तेज़ गर्म पानी डालना है आपको। अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये हमारा तैयार है। तो इसे हम सबसे पहले क्या करेंगे कि एक ग्लास में निकाल लेंगे, क्योंकि हम इसे स्प्रे बॉटल में भरने वाले हैं। तो यहाँ पर मेरे पास ये एक स्प्रे बॉटल पड़ी हुई थी, उसमें मैं इसे भर लेती हूँ। इससे हमें clean करना थोड़ा आसान होगा, बट अगर आपके पास स्प्रे बॉटल नहीं है तो नॉर्मल कपड़े से भी आप इसे साफ़ कर सकते हैं। इस तरह से स्प्रे बॉटल में भरने के बाद हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पर ये हमारी जो Steel की बर्तन वाली Rack है उसमें हमें पूरे में इस तरह से स्प्रे करना है अच्छे से। आप चाहें तो इस तरीके से स्प्रे कर सकते हैं या फिर आप एक कपड़े में थोड़ा सा डिप कीजिए और पूरे उसमें, यानी कि इसकी जो एक लेयर है इसके ऊपर लगानी है ताकि इसके ऊपर जो गंदगी जमी हुई है वो बड़ी ही आसानी से clean हो जाए। देखिए इस तरीके का आप कोई भी बर्तन धोने वाला ले लीजिए। इसके बाद पूरी Rack में आपको इस तरीके से इस घोल को अप्लाई करना है, जिससे कि जो भी गंदगी इसमें जमी हुई है वो आसानी से clean हो सके। क्योंकि ये जो Rack होती है वो kitchen में रहती है तो तेल वगैरह के भी काफ़ी सारे दाग लग जाते हैं, हल्की हल्की सी रस्ट वगैरह भी लग जाती है, तो बहुत ही आसानी से clean हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने इसे पूरे में अप्लाई कर दिया है। अप्लाई करने के बाद आप इसे 10 से 15 मिनट के लिए आपको छोड़ देना है। इसके बाद आपको इसे हल्के हल्के से ऐसे रब करना है। इस थोड़ी देर जब आप इसे छोड़ देंगे तो इसके ऊपर जो भी गंदगी लगी है वो बड़ी ही आसानी से clean हो जाएगी। बट ये कोई जादुई तरीका नहीं है, थोड़ी सी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, बट ये एकदम नई जैसी चमकने लगेगी। अभी आप देख पा रहे होंगे कि एक Rack जो है वो कितनी गंदी दिखाई दे रही है। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि एकदम नई जैसी चमकने लगेगी, आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये नई है या पुरानी है।
तो यहाँ पर बस इसे एक एक जो इसके तार जैसे दिख रहे हैं उन्हें अच्छे से साफ़ कर लीजिए जब तक कि एकदम चमकने ना लगे, क्योंकि इसमें थोड़ा सा केमिकल वगैरह रहता है तो आप इसके लिए हाथों में ग्लव्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से इसे बढ़िया से clean कर लीजिए। अगर साल में आप एक बार भी clean कर लेते हैं तो ये एकदम बढ़िया से शाइन करने लगेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे अच्छे से clean कर लिया है। काफ़ी ज़्यादा ये अच्छे से साफ़ हो गया है, बट जहाँ जहाँ पर इसमें थोड़े से दाग जो रस्ट वगैरह के दिख रहे हैं तो आपको यहाँ पर Steel वाला जो स्क्रबर आता है जिसका इस्तेमाल बर्तन धोने के लिए करते हैं, उससे आप थोड़ा सा रगड़ दीजिए ताकि ये आसानी से साफ़ हो जाए। क्योंकि अगर जो मैल है वो ज़्यादा गंदी है, ज़्यादा जमा हुआ मैल है, तो उसके लिए आपको ये लोहे वाला या Steel वाला जो स्क्रबर आता है वो लगाना होगा। इसके बाद आप इसे पानी से clean कर लीजिए और आप देख पा रहे होंगे कि ये जो Rack है वो कितनी गंदी थी और कितने अच्छे से ये शाइन करने लगी है। तो अभी मैं इसे पानी से अच्छे से धोती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि पहले की Rack में और बाद में क्या डिफरेंस आया है। थोड़ी सी मेहनत तो लगी है, बट जो इसका रिजल्ट आया है वो बहुत अच्छा है। तो अब इसे आपको पानी से अच्छे से साफ़ कर लेना है। तो आप देख ही पा रहे होंगे कि पहले जो ये Rack थी वो कितनी ज़्यादा गंदी दिखाई दे रही थी, अभी एकदम नई जैसी चमकने लगी है, एकदम अच्छे से शाइन करने लगी है। तो आप भी इस तरीके से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसान तरीके से आप इसे साफ़ कर सकते हैं, बस थोड़ी सी आपको मेहनत करनी होगी। आई होप कि ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।